हेलो एवरीवन आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे तो फ्रेंड्स मैं आपको इस वीडियो में सबसे जादे पूछा हुआ कोश्चन में बताऊंगा आपको सारी चीजे एक्स्प्लेर करूंगा कि क्या सेकेंड कॉट आएगे लखना हो इनोश्टी की कब आएगी यह सारी सबसे पहले हम लोग सुरू करते हैं इस वीडियो को देखिए सेकेंड कट आफ आती क्यों है यह हमारा सबसे पहला प्रशन है वो तब आती है जब युनिवर्स्टी पहली कट आफ देती है और उसकी काउंसलिंग करा लेती है और जितने स्टुएंट को बुलाई रहती है क प्रता मौसलिंग में उसके पास सीट्स बच जाती है तब हो सेकेंड कट आती है और एक और चीज में तुब से अजीब बताऊंगा इस इनवर्ष्टी के बारे में इस इनवर्ष्टी की पहली कट आफ और आफ बाकियों की पहली कटाफ में जमीन आसमान का फरक है वो क्या चालिस और तीसरी आगे जितनी बची उनको भरने के लिए इनका क्या है लखनावी नोश्टी में देखिए मां बी ये की बात करता हूं मैं बी ये में देखिए कुल मिला कि कि उने 5200 लोगों को बुलाया सीट से लगभाग डवल ऐसा ये लोग क्यों करते हैं मैं आप पताता हूं ऐसा ये लोग इसलिए करते हैं अब देखिए अपने आपको अपले लीजिए आपने फॉर्म डाला होगा तो कि वह लखनावी उनुश्टी करें डाला होगा अपने ल इसलिए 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 आपको सोचो अपनी सीट से लोग डवल को बलाया हुआ है अब देखिए इनका प्रोसीजर कैसे चलता है अब देखिए इन्होंने आट जून को एक से लेके चार सो तक के बच्चों को बुलाया अब उसके बाद इस दिन तो यहनोंने कोई वेटिंग नहीं रखिए लेकिन अगले दिन देखिए चार सो से लेके साड़े साथ सो तक में अब जो उपन वेटिंग से नाइन हंड़ है तो इन में जो बच्चे नहीं आया होंगे आठ ज देखिए उसके बावजूद देखेंगे आप तो देखेंगे कितनी सीट खाले आते हैं उसके बाद भी इनको भरोसा है इन्होंने ओपन वेटिंग में अगर आप देखेंगे दस जुन को फिर से बुलाया आप ओपन कटिगरी की वेटिंग डालके 901 से लेके 1400 मतलब एक से लेके 900 रैंक आठ और नौ जुन के बीच में जो लोग बच्चे रैकेंट सीट छोड़ गया जो एड कांसलिंग में नहीं आए जिन्होंने अटमीसन नहीं लिया उनको फिर से मौका मिलेगा उस सीट को भरने के लिए 901 से लेके 1400 तो आप समझ गया होंगे किस तरह से लोग सीट सट चोड़ देते हैं और मैंने ने देखी आठ जुन नौ जून और तस जून की जो कांसलिंग होई है उसकी पूरी रिपोर्टिंग के यह विडियो बनाके 8 जुन वो खितनी सीट सीट भरी North 20 लोगिटी सीट भरी।cito सम्झेंग कितनी सी पची हैं कौन सब्जेक क्ष डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक देती है आठ जून से नौ जून पाद दस जून के कांसिलिंग की पूरी इंफॉर्मेसन अब यह प्रोसीजर समझ गया होंगे अब क्या होगा इनके पास जितनी सीट्स भी यह की है उसके बाद जब 5000 सीट्स से उपर भर जाएंगी अब इस नहीं मिलना है या फिर उनको अच्छे कॉंबिनेशन नहीं मिलना है कुछ लोग को ओनर्स चाहिए ओनर्स फुल हो चुका है मैंने दस जून वाले वीडियो में बताया है कांसिलिंग की पूरी इंफॉर्मेशन में कि तीसरे दिन भी यह ओनर्स भर चुका है ओपिन डगर तो बच्छे एडमिसन नहीं लेंगे ठीक तो इस हिसाबस अगर सारे बच्चे सीर्ट तो कवर करते हैं तो सेकंड कट आएंगी लेकिन अगर नहीं कर पाते हैं सीर्स बच गएं सेकंड कट आफ जरूर आईगी और कव आएगी तो बुक कव आएगी देखिए 18 जून तक कि नोने बताया है अब सीथ बच गए तो 19 से 20 जून के पीच में फिर यह अगली कटॉफ डाल देंगे मेरे साब से 20 जून तो फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं जिनको सब्जेक्ट अच्छे चाहिए तो सेकंड कटॉफ में बिलकुल बिस्वास ना रखें क्योंकि जो सबसे आख कटॉफ के चक्कर में पढ़ने की को जरुत नहीं है वो आएगी नहीं आएगी वो बात की बात है तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगे तो फ्रेंड्स प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजेगा सब्सक्राइब कर लेजे मैं पूरी इंफॉर्मेंशन डे वाइस जालता रहता हूं और डिस्क्रिप्सिन में मैंने कांसलिंग की पूरी डिटेल जो आठ नौ जुन और दस जुन की है वो डाली है लिंक तो आप वहाँ से वीडियो को देखे समझ सकते हैं तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक कर दीदिए और थैं